अस्सलाम वालेकुम। आज हम रिव्यू करेंगे Hyundai Santro। Hyundai Santro different models में आती थी, जिस तरह क्लब, क्लब जीवी और एग्जैक्टिव। ये जो मॉडल आप देख रहे हैं ये है एग्जैक्टिव। जो फ़र्क था इसमें कि इसमें फ्रंट विंडोज़ पावर्ड हैं और स्टीयरिंग जो है वो हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग है। क्लब में ऐसा नहीं था, क्लब में पावर स्टीयरिंग नहीं था और विंडोज़ भी पावर्ड नहीं थी। तो यहाँ फ्रंट से आपको दिखा देते हैं। फ्रंट से दो हज़ार पाँच मॉडल है, लेकिन कंडीशन काफ़ी अच्छी है। लाइन है एक लगी हुई। इसके अलावा दरवाज़ा खोल के देखते हैं। ये फ्रंट लेफ़्ट डोर है, अंदर से कंडीशन देख लें, काफ़ी नीट है। और सीट ऐसे हैं। अब ड्राइविंग सीट की तरफ चलते हैं। ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोल के देखते हैं। देखिए यहाँ पे फ्रंट वो बटन लगे हुए हैं पावर विंडो के, और कंडीशन कंडीशन देख सकते हैं काफ़ी नीट है। और सेम इंटीरियर अंदर से बैठ के देखते हैं। ये टेप है, एसी के पॉट्स हैं और वही स्टैंडर्ड दो कप रखने की जगह है, पीछे कप रखने की जगह है और सामने क्लॉक है जो कि मुझे बहुत पसंद है। और ये डीवीआर लगा हुआ है। डीवीआर जो है फ्रंट डैश कैम भी है और बैक मिरर भी ऐसा काम करता है। इसके अलावा के गाड़ी विंडोज़ जो हैं वो पावर्ड हैं फ्रंट के ओनली, बैक वाले वही बैक वाले पावर्ड नहीं हैं, सिर्फ फ्रंट के जो दो विंडोज़ हैं वो पावर्ड हैं। अच्छा जी, और पिछला दरवाज़ा खोल के दिखाते हैं। ये कंडीशन देख सकते हैं आप। कंडीशन में गाड़ी काफ़ी नीट है, सील्स ओरिजिनल हैं, कहीं पर गाड़ी की बॉडी में कहीं पर कोई जंग नहीं लगा हुआ, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। आप दरवाज़ों पे है स्क्रैचेस, लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं दरवाज़ों में वैसे जंग कहीं नहीं लगा हुआ। ये सीट्स आप देख सकते हैं और इस तरह रूफ़ देख लें, ये रूफ़ है, रूफ़ भी ठीक है, मुनासिब है। और ये बैक यहाँ पे स्पीकर है और थोड़ी सी रखने की जगह है और ये भी अपनी सही हालत में है।
अच्छा, आप डिग्गी की तरफ चलते हैं, डिग्गी खोल के देखते हैं। और डिग्गी क्योंकि हैचबैक है तो इसमें क्लब में और क्लब जीवी में कई अगर सिलेंडर लगे हों तो काफ़ी जगह काफ़ी कम होती है। अगर आप देखें यहाँ पे जगह सामान रखने की काफ़ी जगह है, तो दो तीन बैग आसानी से आ जाते हैं। और ये स्टपनी और सम टूल्स। और अगर हम कंडीशन की बात करें तो कंडीशन में आप देख सकते हैं कहीं पर कोई जंग नहीं लगा हुआ, बिल्कुल नीट है। और इसी तरह आप हैच हैच की तरफ चलते हैं। हैच में देखें, हैच में बिल्कुल ऐसे ही है, बस एक निशान लगा हुआ है जो कि गैस किट का है, बाकी कोई जंग का निशान नहीं है यहाँ पे, कोई जंग नहीं है बिल्कुल। अच्छा जी, अब बोनट खोलते हैं गाड़ी का जाके। इसको स्टैंड पर लगा देते हैं बोनट को। अच्छा, आप अगर आप देखें तो गाड़ी यहाँ से भी सिर्फ मट्टी पड़ी हुई है, इसको साफ़ नहीं करवाई अभी, लेकिन अगर आप बॉडी को देखें गाड़ी के तो कोई जंग नहीं लगा हुआ है। यहाँ पे देखें कोई जंग नहीं है, सिर्फ थोड़ी सी मट्टी पड़ी हुई है बस। और कंडीशन बहुत अच्छी है, कोई जंग नहीं है। इस तरफ भी देख लेते हैं, यहाँ पर भी कोई जंग नहीं है। और सामने से देखें तो वही फोग लैंप है नीचे दो। और बाकी तो आप प्राइस की तरफ आ जाते हैं। प्राइस है इसकी जनाब दस लाख रुपए और तकरीबन पचास सिक्सटी फाइव के किलोमीटर थाउजेंड किलोमीटर चली हुई है। और that's it.